तो हां तो मेरे प्यारे साथियों, आज के इस वीडियो में हम आपको 8 class, बिहार वोड का इंगलिस बुक का ये 10 नमर का chapter, chapter 10 आपको बताने वाले हैं, ये आपका chapter 10 है, जिसका नाम है my land, मेरी मात्री भूमी, ठीक है, कवीता है, बहुत ही अच्छा कवीता है, line, while in Hindi अर्थ आ बताने बारे, तो चलिए सुरू करते हैं, last तक बने रहे, तो चलिए हमारा poem सुरू होता है, जिसका नाम है my land, मतलब मेरी मात्री भूमी, जहां पर आप जनम लिए जैसे कि भारत में जनम लिए, तो भारत माता, ठीक है, तो यहां पर कभी कहते है, see is a rich and rare land, rich मतलब ameer होत dear मतलब पिरिये, this native land of mine, अब कभी का कहने का अरथात हुआ, यह धनी और अकेला देश है, see is rich and rare land, यह धनी और दुरलव देश है, जो कहीं पर जल्दी नहीं मिलता है, oh, see is fresh and fair land, अरे यह हरा भरा और सुन्दर देश है, यह हरा भरा और सुन्दर देश है, see is dear and rare land, यह पिरिये और अनोखा देश है, this native land of mine, यह है मेरी जन्म भूमी, यह है मेरी मात्री भूमी, फिर से समझियेगा कभी क्या कहते है, see is rich and rare land, यह धनी और दुरलव भूमी है, जो कभी किसी को जल्दी नहीं मिलता, oh, see is fresh and fair land, अर यह पिरिये और अनोखा देश है, this native land of mine, यह है मेरी जन्म भूमी, यह है मेरी मात्री भूमी, आगे बढ़ते हैं, चलिए, देखिए, अगला हमारा पंक्ती क्या बोल रहा है, उसको समझते है, no man than herds are wherever, अब कभी कहते हैं, कि इसकी संतान से अधिक कोई बहादूर नहीं है no man than herds are wherever, इस मात्री भूमी का संतान के इतना कोई और बहादूर नहीं है, her immense hurts nearer wherever, इसकी नारियों का हिर्दे कभी संकुचित नहीं होता, मतलब इस देश की जो बेटियां है, नारियां है, उसकी हिर्दे कभी संकुचित नहीं होता, I would freely die to save her, इसकी रक्षा करने में मैं न निश्चित रह पाता हूँ, I would freely die to save her, आप या भी कह सकते हैं, मैं इसकी आजादी और इसकी रक्षा के लिए मरने को भी तयार हूँ, and think my Lord divine, और हूँ अपनी पवित्र दुहाई देता, और मैं इस से अपनी पवित्र मात्र भूमी के लिए कुछ भी करने के लिए मैं बोल तो कभी का कहने का मतलब हुआ, कि no man then hurts are wherever, her omens hurts nearer wherever, मतलब इसकी संतानों से यदि कोई बहादूर नहीं है, यहां की बेटियां जो है, वो कभी इसकी हिर्दे संकुचित नहीं होती, I would freely die to save her, and think my Lord divine, इस पवित्र मात्री भूमी के लिए, आजादी के लिए, इस स्वतंतरत के लिए, इन्हें बचाने के लिए, मैं अपनी जान निचावर कर दूँगा, कभी का ये तात्वर ये है, देख लिजिए, आगे कभी कहते हैं, she is not a dull or cold land, या भदा और रूखा देस नहीं है, या खराब और रूखा देस नहीं है, no, she is a warm and bald land, bald मतलब साहसी, नहीं, या कर करमठ यहां के लोग करमसील होते हैं, साहस वाले होते हैं, ठेक है, she is not a dull or cold land, no, she is a warm and bald land, मतलब या भदा और रूखा देस नहीं है, या करमठ और साहसी देस है, oh, she is a true and bald land, oh, या सच्चा और प्राचीन देस है, प्राचीन समय से इसकी प्रतिष्ठा कायम है, oh, she is a true and old land, या सच्चा और पुराना देस है, this native land of mind, या मेरी जन्म भूमी का देस, या मेरी जन्म भूमी है, या मेरी मात्री भूमी है, ठीक है, तो यहां पर कभी अपने मात्री भूमी का वर्नन कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा अगला point, could beauty ever guard her, मतलब यदि इसकी सुन्दरता इसकी रक्षा कर पाती, इस देश की जो सुन्दरता है, अगर इसकी रक्षा कर पाती, ध्यान दीजिएगा, and virtue still reward her, और गुन भी इसे पुरुस्कृत कर पाती, इस देश का जो गुन है, इसे पुरुस्कृत कर पाती, no fwe would cross her border, fwe मतलब दुस्मन होता है, तो कोई दुस्मन इसक पुरुस्कृत करता, no fwe would cross her border, तो कोई दुस्मन इसकी सीमा नहीं लांग पाता, no friend within, fine, पता, इसका कोई मित्र उदास नहीं हो पाता, और इस देश का जो भी मित्र देश है, वो कभी sad नहीं होता, उदास नहीं होता, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, और हमारा last पंक अगले चप्टर के लिए, अब आपका परशन नहीं होता, तो आपका यह पोयम खतम हुआ, ठीक है, अगर आपको याद करना है, तो दो तीन बार इस वीडियो को डाउनलोड करके देख लिए, और लाइक करके सब्सक्राइब कर लिजी अगले चप्टर के लिए, अगले च अगले चाहिता, ध्यान देजी, बोल रहे, नेम दा क्वालिटीज अफ दा स्पीकर स्नेटिव लेंड, मतलब इस पीकर की जो मात्रभूमी है कभी की, उसके बारे में आपसका वर्नन की, जी क्वालिटी बताई, ता क्वालिटीज अब दा स्पीकर स्नेटिव लेंड आर, पॉलोईं, रिच, रेर, फ्रेस, फेर, बियर, वार्म, बल्ड, अल, तू, तो यह उनकी मात्रभूमी की बिसे स्ताएं है, अमीर है, दुटलब है, ताजा है, फ्रेस है, फेर है, दियर है, वायम है, बल्ड है, टू है, तू है, तेल दा क्वालिटीज अप में और ओमें, लिव इन अफ दा, लेंड अफ दा, लेंड अफ दा स्पीकर, मतलब कभी की मात्रभूमी पर जो रहता है, उसके क्वालिटीज के बारे बताई, दा में अफ दा लेंड आफ दा स्पीकर, और ब्रेवर इंकम प्रिजन, तू पीपूल अफ अधर लेंड, दूसरी मात्री कभी की क्या कामना है, वो इस मतलब कामना या इक्षा होता है, कभी की क्या इक्षा है या क्या कामना है, तो ध्यान दीजिएगा, कभी कहते हैं, कि इस देश के दुस्मन को, हम अपने देश की रक्षा के लिए इस दुस्मन को मानने में मर भी सकते हैं, मतलब आजादी के ल लोगे स्टेट में साथू और फॉल्स बता ये ट्रू है कि फॉल से जो इस्टेट मेरे से रसने दपोयम इस अबाउट फ्रेश और फेर ले तो फ्रेशन ताजा और सुंदर भूमी के बारे में कवीता है तो तुरू होगा इस पीकर इस रेड़ी तो सैक्रिफाइस लाइफ और सेक्व अफिस मदर लेंड मतलब अपनी मातरी भूमी की सेवा के लिए बचाने के लिए कभी अपना जीवन त्याग करना चाहता है तो तुरू होगा कभी अपने भूमी के लिए मरन ना भी पसंद करता है तो पोई ड़न टॉक अबाओ दवर्शी वेव्टी ऑफ इस बड़ पलेश कभी अपने मातरी भूमी की सुनदर्ता के बारे में नहीं बताता है तो गलत बात है सुनदर्ता के बारे में भी बताता है तो यह फॉल्स हो जाएगा ठीक है स्क्रिंस्ट कर लिजिए आगे बर जाते देख है तो यह तुरू हो जाएगा उसके बादा पॉइट इस प्राउड ऑफ इस मदरलें कभी को अपने मातर भूमी पर गर्व है तो यह भी टू होगा सही बात है गर्व ही होना चाहिए ठीक है आगे बरते हैं बोल रहा है भी.2.1 में तिक नमस्ट आप्रोप्राइट आप्स आगे बरते हैं अगला आपका दूसरा प्रशन है अब्जक्तिव कह सकते हो तो पोईट सेस्ट इस नेटिव लेंड इस गाड़ेड और रिवाड़ेड बार किसके दोरा सुरक्षा और प्रुस्कृत के लिए ग्रेस ऑफ गॉर्ड इस ब्यूटी और्वर्श्यू सम अन्नो आटसर चाह Courtney स्व हो एक तो यहार किसके लिए परयोग किया गया है किलिए परक्रीयों क किया 38将 के लिए है महिलाओं च्रीक्ति नमर 250 तो आपका इसको जस्टिफाई कीजिए या कोई और सुटेबल टाइटल वाता है अंसर होगा देपोयम स्टाइटल माई लेंड इस क्वाइट पर्फेक्ट बिल्कुल सही है देपोईट है बेस्ट हिस पोयम इस अदर लेंड आर कंट्री या जो कभीता है कभी अपने देश पर अपने यह टॉटल पर अधारित है तो टाइटल फूट तो यह सट खाता है टाइटल इसका वी ताम में अडर टैटल कुड विए इसका हो सकता है मेरी मैने नेटिव लेंड अगि मेरी मात्री भूमी राइट दमेन आइडिया आफ दो पोयम वाइड इन यह जो माइलेंड है इसकी आइडिया विचार क्या है, में आइडिया मुख्या, पोयाम माइलेंड इस बास्ट प्रियोटिक फिलिंग्स अफ दा पॉइट, कभी की देश भाग्त महसूस करने वाली जो फिलिंग्स है, उसको व्यक्त करता है, कभी अपने मातर भूमी में बहुत जयदा रहते हैं, कभी अपने मातर भूमी के लिए मरना भी परसंद करेंगे उनकी रक्षा के लिए, एक महान देश भक्त की तरह, ये केबल इसके गुन के अपने देश के गुन की चर्चा करते हैं, तो कभी हर इस्थिती में अपने मातर भूमी को दूसरे की मातर भूमी से ऊपर समझते हैं, आगे समझते हैं, ठीक है, चलिए, आगे बरते हैं, आपका अगला तीसरा प्रश्न है, आप क्या लोगों के, कभी के नजरिये से सहमत हैं कारण दीजिए, तो आंसर अगा वन हैस्थिती मातर भूमी से प्रेम करता है, तो उसे अपनी मातर भूमी का केवल गुन ही बताना चाहिए, तो पोईट is also doing the same in his पोईट, कभी जो है, एकदम उसी परकार से काम करते हैं, he wants to die freely for his country, वो एकदम आजादी पुर्वक अपने देश के लिए मरना पसंद करते हैं, he wants his country to be always free and free from its enemies, कभी अपने देश को हमेसा आजाद करना चाहतें इसके दुसमरों से और उसके लिए मरना भी परे तो कोई दिक्तत नहीं, I agree with the views of poet, मैं कभी कि इस विचार से इस नजरिये से सह मत हूँ, ठीक है, और लास्ट परशन आपको देख लिजिए इस poem का, what according to the poet are the qualities of one down country which one out to be proud of, मतलब ऐसी कोई qualities बताइए जिसके लिए हम अपने country पर गर्व कर सके, इस परकार से है जिसे कि the country is rich, अमीर है, rare है, दुरलब है, fair है, dear है, warm है, bald है, according to the poet, कभी कियनुसा, ठीक है, कभी कियनुसा हमारी मात्रभूमी ऐसी है, तो आज के इस वीडियो में हम आपको यह जो आपका दसमा चेप्टर था, दसमा चेप्टर आपको पता है, जिसका नाम है My Land, तो यह आपको बताया है, इसका अर्थ बताया और इसकी प्रश्णतर को बताया, तो वीडियो अच्छे लगे तो अभी लाइक कर दिजिए, सब्सक्राइब करके आप शेर तो जरूर कीजिए, आपके जिसमेतर के पास यह वीडियो नहीं किया, ठैक्स पर वाचिंग, मिलते हैं दूसरे वीडियो में धन्यवाद,